लेकिन एक वो वाली कम्युनिटी कहीं पे भी नहीं जाती जो प्योरली जेलस है, जिनके दिलों में नफरतें और सिर्फ जेलस। क्या यार ये क्या इतना एरोगेंस, ओ मामे कौन है तू, ओ भाई कौन है तू, तूने रुसवा कर दिया। तो जो पहला पॉइंट था ना, इतनी बड़ी जो स्पेस रेस चल रही थी, again this is a common sensical argument, जिस तरह के बांदर किले गुल्ली डंडा खेडन वाले नु इन्हां नहीं समझ आनी। दो बांदर जो हैं वो हार्ट सर्जरी के बारे में बहस कर रहे हैं, नहीं अगर उसने ये वाली चीज इस तरह अंदर डाली है तो ये ऐसे नहीं हुआ तो वो ऐसे हो जाना था। ओ मामे तेरा क्या काम है, तुझे क्या पता, तुम कौन हो भाई? ऑलराइट मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, मैं हूं हारिस सुल्तान और आज एक और बड़ी मजे की वीडियो आपकी खिदमत में लेके आया हूं। I am sure कि you gonna enjoy this very very much because as a Pakistani हम लोगों ने बहुत बड़े बड़े कारनामे मारे, बड़े बड़े कारनामे सर अंजाम दिए हैं, बड़े बड़े हमने तीर मारे हैं, लेकिन एक तीर हमने ऐसा मारा है जो ऐसा इंडियंस को चुभता है कि वो बेचारे कुछ नहीं कर। उसकी एक अलग सी कॉमेडी वैल्यू है। वो या भला कौन है वो भला लाल टोपी, लाल टोपी वाला बांदर हमारे पास जो मौजूद है वो <laughs> उसका हमने कैरियर बड़ा एकदम से ऊपर देखा, उसने बड़े मजे से ट्रोल किया, रिजल्ट में उसने अपने पूरे मुल्क को ट्रोल करवा दिया, लेकिन शुगल बड़ा लगता है। तो बड़े दिनों से उसकी कोई चूं चड़ाक सुनाई नहीं दे रही थी, क्योंकि ऑब्वियसली हमारा बड़ा मायूसी का हाल है हमारे पाकिस्तान में। इसको अच्छा, इसका सॉफ्टवेयर भी अपडेट हुआ था, फिर सऊदी अरब में इसको बड़ी छितरोल हुई थी वहां पे ना, क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट का बंदा है, तो हमारी एस्टेब्लिशमेंट ने उनको कहा सरकार माई बाप छोड़ दे, हमारा हमारा बेचारा छोटा सा पालतू सा कुत्ता है, इसको you know. तो एनीवे, तो इसने हरकत की। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पूरे इंडिया में इस वक्त एक अजीब सी यानी एक यकजहती यूनिटी आई हुई है। एवरी इंडियन इज प्राउड, चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, क्रिश्चियन हो, you know जो भी कास्ट डिफरेंस, कोई भी नहीं, इस वक्त पूरे आपको बारिंग सम जो आपके जो फार राइट के जो थोड़े से पागल लोग हैं जिन्होंने सैफरॉन कलर का झंडा लहरा दिया, वो और संजय दीक्षित ने तो ऊपर वो हनुमान को बैठा दिया। <laughs> Anyway, that's just a tiny minority, इतना बड़ा इंडिया 1.4 बिलियन। ओवरऑल सारे इंडियंस खुश हैं, प्राउड फील कर रहे हैं, जो कि मैं एक नेशनलिस्ट किस्म का आदमी नहीं हूं, but even I am inspired by that. मैं को इस तरह देख रहा हूं कि यार कोई ऐसे नेशन की, जब तक हमारे पास नेशन स्टेट है तब तक नेशनलिज्म एक हद तक होगा, जो अच्छा पॉजिटिव साइड है कि हाँ उस पर फख्र करना चाहिए, उसको आगे ले जाने के, बेहतर करने के लिए आगे जाना चाहिए वगैरह वगैरह। So even I can, someone like me who's very, you know, non-traditional, unnationalistic, very globalist kind of a person, even I can appreciate कि इस वक्त इंडियंस बड़ा खुश हैं और आई होप कि ये इंस्पायर करेगा नेक्स्ट जनरेशन के लोगों को जो आपको मार्स पे लेके जाएंगे, not only Mars, you know, AI हर जगह पे होगी। तो वेरी बड़े अच्छे साइंस नजर आ रहे हैं। तो हमारे कुछ पाकिस्तानी, और हाँ ये भी कहना बड़ा जरूरी है कि हमारे पाकिस्तानी भी ओवरवेलमिंग मेजोरिटी में सोशल मीडिया पे इंडिया को कंग्रेचुलेट करते हुए नजर आ रहे हैं। ये बड़ा एक शिफ्ट है ये, thanks to social media. तो इसके ऊपर बात करते हैं, लेकिन आगे जाने से पहले इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अगर इस चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो Patreon dot com forward slash Harris Sultan पर जाकर पेट्रन भी बन सकते हैं। नीचे comments में अपने ख्यालात का इजहार जरूर करें। आप बताएं, did you miss that लाल टोपी वाला बांदर, did you miss it? अगर आपने मिस नहीं किया था तो आज की वीडियो के बाद आप और कॉमेडी देखना पसंद करेंगे और आप चाहेंगे कि इस तरह की कॉमेडी हरकतें लाल टोपी वाला बांदर करदा रहे। तो चलें चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो जैसा कि आपको बताया कि सारे इंडियंस बड़े खुश हैं, जहां तक मेरा ख्याल है बहुत सारे प्रोग्रेसिव पाकिस्तानी तो हैं ही हैं, लेकिन साथ जो मीडियोकर पाकिस्तानी वो भी, उसके पीछे और वजूहात हो सकती हैं कि हम बेचारे, हमारे हालात इतने ख़राब है कि हम लोग डिप्रेस्ड हैं और इस वजह से हम लोग उसके ऊपर इतनी तारीफ नहीं कर पा रहे, तो इस वजह से हम शायद ये काम कर रहे हैं। लेकिन हैविंग सेड that दो, लेकिन एक वो वाली कम्युनिटी कहीं पे भी नहीं जाती जो प्योरली जेलस है, जिनके दिलों में नफरतें और सिर्फ जेलस। और उसकी जो सबसे नुमाया फोटो है वो है ZAID हामिद लाल टोपी वाले की। तो सुने उसने कुछ बोंगियां मारी हैं और जरा देखते हैं वो बोंगियां क्या मार।
अच्छा, पूरी दुनिया मुबारकबाद दे रही है भारत को कि वो चांद पे पहुंच गया। पाकिस्तान के अंदर भी आप सोशल मीडिया पे देखिए तो बहुत से लोग पाकिस्तान के बारे में ऐसी अजीब व गरीब बातें कर, कर रहे हैं जिससे
इसमें अजीब बात क्या है भाई? तो इसमें क्या अजीब गरीब बात है? इंडिया को कंग्रेचुलेट नेबर के ट्रेंड चलाना, well done neighbour, well done India, congratulation India, इसमें क्या गलत बात है? और इसमें आप एक चीज नोट कीजिएगा, चाहे मेरे पाकिस्तानी हो या मेरे हिंदुस्तानी हो, आप ये चीज नोट करना कि इस पूरी ये दोनों तरफ से जो चैट हो रही है इसके अंदर सिवाय हसद के, जेलसी के और कुछ नहीं है। सिवाय जेलसी। वो जेलसी है कि अगर कोई बंदा अच्छा काम भी कर रहा हो लेकिन अगर वो जेलस हो ना, आप उससे हसद करते हो, तो आपने उसकी कोई अच्छी बात को आपने नहीं माना। तो ये ये पॉइंट याद रखिएगा, इसके पीछे और कोई रीजन नहीं, कोई मोटिवेशन, कोई कोई नॉलेज नहीं आया ना पिंडवा को, कुछ नहीं इन्हें पता क्या स्पेस क्या होती है, बस कंस्पिरेसी, जो मर्जी कंस्पिरेसी थ्योरी अपने दुश्मन के खिलाफ होगी वो वो मान लेंगे, जो अपने ऊपर होगी वो नहीं मानेंगे, अपने खिलाफ सच भी नहीं मानेंगे। तो ये हसद के एलिमेंट को याद रखिए। सुनिए,
दिल उदास ही होता है, बल्कि गुस्सा सा आता है मुझे तो।
अच्छा,
आ, लेकिन आपने भी कोई मुबारक
गुस्सा आ रहा है, यानी इसको इस बात पे गुस्सा आ रहा है कि लोग क्यों खुश हो रहे हैं, लोग क्यों कंग्रेचुलेट कर रहे हैं, why are Indians feeling proud of themselves, why, क्यों भाई, क्यों इस पर गुस्सा आ रहा है? अगर आपकी खुशी का म्यार अगर अगले की नाकामी के ऊपर डिपेंड करता है तो फिर आपने कभी भी खुश नहीं होना, फिर आप मायूसी को अपना कफन लेके ना मर जाएं आप।
बात नहीं दी भारत को <laughs> हाँ, कि भाई आप चांद पे पहुंच गए, मुबारक हो, एक साइंटिफिक एक अचीवमेंट तो है।
लाल टोपी।
इसी मैं आमतौर पर ट्रोलिंग नहीं करता, I am not a troll जो
अच्छा,
ट्रोल तो हाँ
सोशल
इतना बड़ा ट्रोल, पाकिस्तान की हिस्ट्री का सबसे बड़ा ट्रोल जो है वो ये है, <laughs> इसका कैरियर ही इंडिया को ट्रोल करने पे बना।
मीडिया पे करूँ, लेकिन इस दफ़ा भारत की मैंने की है <laughs> ठीक
हाँ ठीक, अच्छा
अच्छा
से।
अच्छा, मुबारकबाद दी है, क्या कहा आपने उनको?
रीज़न you see उनकी उन, उनकी बेइज्जती की है, उनको रुसवा किया है।
अच्छा
रियली चांद पहुंचने पे रुसवा कर दिया
अच्छा, इसने रुसवा कर दिया यार, क्या यार ये क्या इतना एरोगेंस, ओ मामे कौन है तू, ओ भाई कौन है तू? तूने रुसवा कर दिया। पूरी दुनिया उनको मुबारकबाद दे रही है। और इस लाल टोपी वाले बांदर ने बचपन से लुकन मिट्टी खेड़न वाले गिल्ली डंडा खेड़न वाले तूने पूरे भारत को रुसवा कर दिया। हाय, उठा ले, ऊपर वाले उठा ले।
आपने उनको?
See, the fact is that we are dealing with an enemy which is compulsive liars.
अच्छा हाय हाय।
ये जो अभिनंदन को एफ सिक्सटीन मार गिराने पर वीर चक्र दे सकते हैं और जिनकी पूरी इंडस्ट्री झूठ की जिनकी कायम है, बॉलीवुड से लेकर उनका नेशनल नैरेटिव तक सब कुछ झूठ पे मबनी है।
हम्म।
एंड you
और ये बंदा इतना पागल है, बॉलीवुड जो है, बॉलीवुड वो इतना लेफ्ट का है कि जिसकी वजह से जो इंडिया का जो राइट विंग है वो बॉलीवुड को बड़ा क्रिटिसाइज करता है। बॉलीवुड में जैसे पठान की मूवी बनाई, ठीक है, हर तरह की मूवीज बनती हैं, गदर वगैरह जैसी भी थोड़ी बना देते हैं वो मूवीज, लेकिन ओवरवेलमिंग मेजोरिटी जो बॉलीवुड की है वो तो उनकी तो शिकायत ही उनके राइट विंग की ये है कि आप मुसलमानों को पीस करते हैं, आप हमारे हिंदू भगवानों का मजाक उड़ा लेते हैं लेकिन इस्लाम मजहबी उनका नहीं उड़ाते। सो बॉलीवुड तो बेचारा बड़ा लेफ्ट का बड़ा टॉलरेंट किस्म का डिपार्टमेंट है, लेकिन क्योंकि ये पाकिस्तान की वो एक अजीब सी सोच है, मुझे तो समझ नहीं आती इसको राइट में रखें कहां पे रखें, पागल है, इनका दिमाग ऊपर से बिल्कुल फुरबाश हो चुका हुआ है।
know it better than me कि किस तरह ये लोग बेशर्मी से झूठ बोलते हैं। ईस्ट
यानी हमारी बात कर रहा
पाकिस्तान में क्लेम करेंगे कि हमारा तो कोई किरदार ही नहीं था दहशतगर्दी करने में, वो सारी पाकिस्तान ने हिस्ट्री को इस तरह
किसकी, यानी पॉट कॉलिंग कैटल ब्लैक, तो मोदी जी ने कह दिया था कि मैं 1971 में गया था। पूरी इस बांदर से बंदा पूछे कि कितने हिंदू बांग्लादेश से वेस्ट बंगाल में क्यों जा रहे थे, ठुकाई जुल्म हमारी फौज वहां पे कर रही थी, तो वहां पे मुक्ति बाहिनी हुई जिसकी मॉरल सपोर्ट उन्होंने उस तरह की, जैसे आप कहते हैं कि हम मुजाहिदीन की कश्मीर में मॉरल सपोर्ट कर रहे हैं, इस तरह की मॉरल सपोर्ट उन्होंने की। बस प्रॉब्लम ये है कि हम इतने निकम्मे थे कि हमने हथियार दे दिए। आप इंडिया की आर्मी, चाहे आप जो कहते हैं, I don't know कि नंबर इंडिया वाले डिनाई करते हैं इसको, कि सात लाख फौज भारत ने कश्मीर में खड़ी की हुई है और आप उनसे एक इंच नहीं ले सके, तो ये आपकी नाकामी है, नलायकी है। तो झूठ बोलने का आप ताना मार रहे हैं उनको। जो ह्यूमन राइट्स अब्यूसेस बांग्लादेश में हुए, बंगालियों से पूछो ना, बांग्लादेश से पूछो ना, वो तो पार्टी नहीं है, उनके तो ताल्लुकात इंडिया से अच्छे हो गए, वो तो अभी भी आपकी पाक बोझ को गालियां देते हैं, वो तो अभी भी पेलते हैं कि इन्होंने हमारे साथ जुल्म किया। अभी जो यूथियों के साथ हो रहा था, और ये इतना बगैरत है, यूथियों के ऊपर कुछ नहीं बोला, क्योंकि ये एस्टैब्लिशमेंट का बांदर है, ये उनकी उनकी झोली में खेल, ये ये उनकी, चलो वो गंदी हो जाएगी बात। <laughs> अच्छा, और झूठ का उनको कह रहा है 48 की जंग हमने जीत ली, उसमें हमारे बंदे नहीं थे। अच्छा, जब इंडिया आया तब एक इंच नहीं, तब भी हम जमीन ले सके, वो तब वो इंडिया का हिस्सा नहीं था, अभी वो न्यूट्रल था जब हमने अपने मुजाहिदीन ऊपर छोड़ दिया। अच्छा, 48 में हम जंग जीत गए, हारी हुई जीत, हमने कह दिया हम जीत गए। 1965 की जंग हम हारे, हमने कहा जीत गए। 1971 में तो पूरा मुल्क ही अलग हो गया। अगर वो अलग ना हुआ होता ना, या वो हमारे इस हिस्से के साथ जुड़ा होता, तो हमने अभी तक यही कहना था कि हम जीत गए। 99 की जंग हम जीत गए, बाकी हमने मुंबई हमने नहीं कराया, पठानकोट हमने नहीं कराया। ये सारी चीजें जितना और अगेन ये मैं कोई इंडिया के वर्जन नहीं एक्सेप्ट कर रहा, मैं इंटरनेशनल वर्जन एक्सेप्ट कर रहा हूँ, इंटरनेशनल। और ये इंटरनेशनल वर्जन की बात आएगी अभी आगे। हाँ, ये जो बालाकोट में जो हुआ था उसका मुझे नहीं पता, क्योंकि जो और ये एफ सिक्सटीन का जो गिराया गया, I don't think it can be confirmed, it hasn't been confirmed, क्योंकि जो अमेरिका की जो आई थी उधर से उन, उनका उनकी स्टेटमेंट आई थी कि हमने सारे F sixteen, they are all accounted for, none of the F sixteen have been shot down. ये बात सच है, इसको इंडिपेंडेंटली वेरीफाई नहीं किया गया, लेकिन एज फार एज जो बिगर ट्रूथ्स हैं, छाड़ दे यार, छाड़ दे लाल टोपी बांदर,
डिस्टॉर्ट करते हैं और इस बेशर्मी से, because they feel कि they have a powerful media so they can get away with that.
तो आप कहेंगे कि मिशन कोई कामयाब नहीं हुआ?
सो कोई मेरे पास एविडेंस नहीं है कि ये मिशन कामयाब हुआ है,
कोई मेरे पास अड्डा तू किसे नासा दे साइंसदान दा साला है, तेरे पास भी एविडेंस, वो तुझे एविडेंस तेरे सामने दिखा भी दे, तुझे पता चलेगा एविडेंस क्या होता है। यानी यार ये कौन लोग हैं ये? अब इसको इसरो के अंदर ला के बैठाएं, ये देखें सर, इससे वहां पे भी जाकर बटन पुठे से दबा के ना, वो उधर से वो, वो आपस में उनकी वो क्रैश कर देना, उसने मशीन वहां पे जाके खराब कर देनी है। बांदर, बांदर के हाथ में बंदूक दे दे बंदा। <laughs> इतना जोक मैंने पाक, मैंने पूरी दुनिया में भी ना, एलेक्स जोन्स वगैरह उनमें भी कन्विक्शन होती है, वो तो पता यानी you know इतनी सीरियस फेस के साथ ऐसे टिका के ये लोग झूठ बोलते हैं सिर्फ हसद में। ये ही genuinely believes in that. I think, I think he actually believes. Alex Jones का तो पता चल गया ना, एलेक्स जोन्स ने तो अपनी जो कोर्ट की हियरिंग हुई थी उसमें उसे कह दिया था कि ये मेरा कैरेक्टर है, मैं दुनिया के सामने कोई और बातें करता हूँ। Alex Jones on record has said that. तो यहां पर ये I think he genuinely believes it, he is that
मेरे पास कोई सबूत नहीं है। इन्होंने जो एविडेंस पेश की है that is animated computer graphics, C G I, A I generated. और सिर्फ मैं ही नहीं, पूरी दुनिया में लोग इनका मजाक बना रहे हैं।
AI generator. कोई पूरी दुनिया में लोग मजाक नहीं उड़ा रहे, कोई प्रोफेशनल जो कंस्पिरेसी थ्योरीज जो अर्थ is flat भी मानते हैं, उस तरह के लोग तो मजाक हमेशा से उड़ाते हैं या बातें कर, वो तो जाहिल हैं। और उसकी कैटेगरी में ये भी है, ये भी अर्थ is flat को मानेगा, ये भी मेरा ख्याल I am hundred percent certain कि ये भी मानता होगा कि इंसान चांद पर कभी नहीं गया, because these people are liars, ये तो जाहिल है, नालायक है।
नासा ने या किसी और स्पेस एजेंसी ने कंफर्म नहीं किया है कि जो इन्होंने लैंडिंग की है ये कंफर्म लैंडिंग है। जो इन्होंने ऑफिशियली प्रेजेंट किया है it's actually comical. वो वीडियो गेम्स में से निकाल के क्लिप्स हैं जो इन्होंने दिखाए।
अड्डा तो वीडियो इसका, इसका बच्चा बांधा है, आई, I can't अच्छा आज मेरा ख्याल काफी होगी बात। यहाँ पे कॉमन सेंस की बात करेंगे, ओके। जो इमेजेस जो स्पेस के दिखाए जाते हैं वो जोड़े जाते हैं, मल्टीपल उनको, आ, फुटेजेस को जोड़ा जाता है। अब ये वाला जो फुटेज है, मुझे नहीं इसकी डिटेल पता कि क्या है, क्या उसको, क्योंकि जो लाइट की एडजस्टमेंट करनी होती है, इसके ऊपर नील डिग्रास टाइसन ने बड़ी डिटेल से बताया था, क्योंकि कई लोगों ने कहा था कि चांद के ऊपर पीछे तो ब्लैक स्काई में सितारे क्यों नहीं नजर आ रहे, तो वो जब दिखाया गया, जब सितारे दिखाते हैं तो सरफेस नजर नहीं आती, उसकी उसकी ब्राइटनेस इतनी बढ़ जाती है, सो उसको एडजस्ट करना पड़ता है। तो इसके पीछे बड़ी टेक्निकल नो how होती है कि आपने उसको इमेज को ऑल्टर करना होता है अपनी जमीनी आंखों को दिखाने के लिए। तो मुझे इसका नहीं पता कि इस पे कितना इमेज उन्होंने कितने किस सतह तक डिस्टोर्ट किया। मैं आपको कॉमन सेंस बताऊंगा कि जब अपोलो 11 हुआ, नील आर्मस्ट्रॉन्ग चांद की सतह के ऊपर चला, उन्होंने इमेज को एडजस्ट किया, जमीन की तस्वीरें खींची, बाद में भी जमीन की तस्वीरें दिखाई, मल्टीपल जमीन की तस्वीरें होती हैं, उनको जोड़ा जाता है क्योंकि क्योंकि वो पूरी जमीन नजर नहीं आ सकती, उसके ऊपर एटमॉस्फेरिक वगैरह, बहुत उसमें फैक्टर्स होते हैं जो देखने वाले होते हैं। एनीवे, तो जो पहला पॉइंट था ना, इतनी बड़ी जो स्पेस रेस चल रही थी, again this is a common sensical argument, जिस तरह के बांदर किले गुल्ली डंडा खेड़न वाले इन्होंने नहीं समझ आनी। अगर इसके अंदर कोई प्रॉब्लम होती अपोलो 11 के मिशन में, तो सबसे पहले पता किसने काउंटर करना था? सोवियत यूनियन। सोवियत यूनियन ने कहना था ये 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 फ्रॉड हुआ आपके साथ, they would have lied. यानी ये लुकन मिट्टी, यानी ये पिट्ठू गर्मा गर्म खेलने वाले, इनको पता चल जाता है, कितनी मजे की बात है, एनानू इन जाहिलों को पता चल जाता है कि ये हुआ नहीं है, लेकिन जो साइंसदान बैठे हुए जो ऑपोजिट साइड में जो नफरत करते हैं अमेरिका से, उनको नहीं पता चलता। उसी तरह ये अगर इसके अंदर कोई फ्रॉड होता ना, कहता नासा ने कंफर्म नहीं किया, किसी ने डिनाई नहीं किया, किसी ने नहीं कहा कि वो ये फ्रॉड हुआ, किसी एक एजेंसी ने नहीं कहा, चाइना ने नहीं कहा, जो कि चाइना इस वक्त इंडिया का सोवियत यूनियन है, इंडिया अगर अमेरिका है तो वो Soviet Union, vice versa, however you want to say it. No, I, I think that's a fair comparison, क्योंकि India is a democracy, that's a communism, authoritarian regime. तो ये कॉमन सेंसिकल आर्गुमेंट है। अगर इसके अंदर कोई प्रॉब्लम होती ना तो फिर, यानी ये ऐसे है, दो बांदर जो हैं वो हार्ट सर्जरी के बारे में बहस कर रहे हैं, नहीं अगर उसने ये वाली चीज इस तरह अंदर डाली है तो ये ऐसे नहीं हुआ तो वो ऐसे हो जाना था। वो मम्मी तेरा क्या काम है, तुझे क्या पता, तुम कौन हो भाई? अगर दुनिया वाले कोई, अगर नासा से कोई ऑफिशियल आ जाए, जिस तरह, अच्छा हाँ नासा से कैसे आती है बात, इन्होंने मोमिनों ने मशहूर कर दिया कि वो जो लूनर राइल्स है ना, उन्होंने कहा ये चांद के दो टुकड़े होने की निशानी है, जो हजरत मोहम्मद ने चांद को उंगली के इशारे से दो टुकड़े कर दिए। नासा ने स्टेटमेंट दी कि this is not the proof के चांद जो है वो दो टुकड़े हुआ था। तो ये नासा जब इस तरह की कंफर्मेशन देता तब इसके बांदर किला खेलने वाले ये गायब हो जाते हैं, तब तब गधे के सिर से सींग की तरह गायब हो जाते हैं। नासा ने, और इसके एक और जो सेकंड जो बड़ी बात है, जो एक बहुत बड़ा एविडेंस है इंसान के चांद पे जाने का, वो ये कि जो मून रॉक्स आए थे उनमें से एक मून रॉक कराची में भी रखा गया था, because at that time Pakistan America का बहुत बड़ा पिट्ठू हुआ करता था सिक्सटी लेट सिक्सटीज में, तो वो अभी भी कराची में पड़ा हुआ है, एक्चुअल मून रॉक पड़ा हुआ है, जो कि अगर हम इंसान वहां पे ना गया होता तो वो कभी भी ना आता, क्योंकि अभी भी जो रोवर जो है वहां से वो वापस नहीं आते, जो लैंड कर जाते हैं। ओके, सो, तो उसी तरह अब ये जो इंडिया ने जो पहले soft landing dark side of the moon की है, जो रोवर यहाँ पे है, ये जो डेटा कलेक्ट करेगा, ये पूरी दुनिया के साथ डेटा शेयर होगा। फिर वही गल आ जाती है, एनू एनू डफर दे खोते दे पुत्र नूं, एनू की पता, इसको इन बातों का क्या पता होना। इसने देखा बेटा ये जरा बताओ जरा ये क्या हो रहा है, जरा इसके अंदर कोई न-, दो नंबर करें, जरा निकालो के बताओ मुझे, मैं बड़ा परेशान हूं, मैंने इंडिया को चैलेंज करना है, मैंने इंडिया को तंग करना है। बेटा ने कहा पापा पापा ये तो कोई वीडियो गेम से लग रहा है। अच्छा बेटा चलो मुझे ये थोड़ा सा बता दो जरा, थोड़ी सी और बातें कर दो, मैं भी टीवी के इंटरव्यू पे जा रहा हूँ, वहां पे जाके भी इंडिया को पेल के आता हूँ, उनको ट्रेल करके आएंगे हम। ये है इन लोगों का, और इसके पीछे और कोई वजह नहीं है सिवाय हसद। जैसे मैंने आपको बताया, हसद अगर आप करेंगे तो आपको किसी भी, जिस तरह पाकिस्तान में अमेरिका की ऐसी एवं कीड़े निकालते रहते हैं, एवं वेस्ट के निकालते रहते हैं, why? Because they want to feel good about themselves. उसी तरह ये इंडिया को नीचा, लेकिन अच्छी बात अगेन ये है, इट डजंट मैटर, ये बांदर किला खेलने वाले, इनकी कोई वैल्यू नहीं है, ये पहले नीचे हैं। इसी सोच ने पाकिस्तान के पैरों पे जो बेड़ियां डाली, जिसका खमियाजा पाकिस्तान आज उठा रहा है। और इस तरह की सोच को, अच्छी बात यह है कि हम जैसे पाकिस्तानी जो हैं, हम लोग इनकी धज्जियां उड़ाते रहेंगे, क्योंकि इनकी धज्जियां उड़ाना बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि अगर हमने अपनी अगली जनरेशन को ठीक करना तो ये जो कंस्पिरेसी थ्योरियां जो इस तरह के लोग फैलाते हैं, ये, ये ना ऐसा काम ना कर। तो, तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसने आगे भी थोड़ी सी इस तरह की भोंगियां शोंगियां मानी, बस I think this was enough. Common sense का आर्गुमेंट है, फिर से मैं आपके सामने रख दूं कि कॉमन सेंस का आर्गुमेंट ये है कि अगर ये चीजें फ्रॉड हो, जो उनके जो एक्सपर्ट राइवल्स हैं, एक्सपर्ट राइवल्स, आम बांदर किला खेलने वाले नहीं, एक्सपर्ट राइवल्स जो हैं, वो उसको अपोज कर देंगे, वो उसको कॉन्ट्राडिक्ट कर देंगे, वो रिजेक्ट कर देंगे। ना सोवियत यूनियन ने किया तब अपोलो 11 को, ना चाइना ने या किसी और स्पेस एजेंसी ने अब किया इंडिया को। और जो सारा डेटा जो होगा वो डेटा सारी दुनिया के साइंटिस्ट शेयर करेंगे और वेरीफाई करेंगे। इस बांदर को नहीं पता, वो इस डेटा इस तरह का फेक भी नहीं बनाया जा सकता। तो चलिए उम्मीद करता हूं आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसको ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अगर इस चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो Patreon dot com forward slash Harris Sultan पर जाकर पेट्रन भी बन सकते हैं। अब तक के लिए इतना ही, अगली वीडियो तक साइंस हाफिज। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल के मेंबर बनिए, पेट्रन बनिए, या फिर आप मुझे बाय मी या कॉफी में भी सपोर्ट कर सकते हैं।